हेलो फ्रेंड, दोस्तों मेरा नाम है Mukul Jain और आज हम बात करेंगे Excel की एक और प्रॉब्लम के बारे में। तो देख लेते हैं प्रॉब्लम क्या है। यहाँ पे हमारे पास कुछ फ्रूट नेम लिखे हुए हैं, apple, banana, mango, grapes, pineapple और उनकी क्वांटिटी दी गई हुई है किलोग्राम में। अब होता क्या है, यहाँ पे मैं सम का फॉर्मूला यूज़ कर रहा हूँ इसको पूरा सम करने के लिए। तो मैं जैसे ही सम यहाँ पे लगाऊंगा इसको ऐड करने के लिए, तो इसका आंसर क्या होगा, यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। अब ये क्यों आ रहा है दोस्तों, पहले मैं ये बता देता हूँ। क्योंकि यहाँ पे जो क्वांटिटी है उसके संग आपका मेजरमेंट भी आपका ऐड है। जैसे किलोग्राम है तो किलोग्राम में हम लोग मेज़र कर रहे हैं तो किलोग्राम भी ऐड है। इस वजह से क्या हो रहा है, ये एक number है और ये एक text है, तो दोनों को एक साथ नहीं लिख सकते हैं हम लोग, इसलिए यहाँ पे इसमें एरर आ रही है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अभी तो मैंने यहाँ पे फ़िलहाल छोटा डेटा लिया हुआ है। मान लीजिए आपके पास अगर बिग डेटा है, आपके पास 400, 500, 5000, 5 लाख कितनी भी अगर रोज़ हैं, उसमें अगर इस तरह की क्वांटिटी लिखी हुई है और आपको ऐड कराना है तो आप कैसे कराओगे, आज यही सीखेंगे। तो सबसे इजी तरीका तो ये है आपके पास कि आप यहाँ पे क्वांटिटी लिखोगे और यहाँ पे कंट्रोल ई प्रेस कर दोगे तो सारी क्वांटिटी आपके पास यहाँ पे फैच होके आ जाएगी और आप इसको ऐड करा लोगे इस तरीके से। पहला तरीका तो ये है। लेकिन मान लीजिए आपको यहीं पे सम चाहिए तो कैसे करेंगे। सबसे पहले आप क्या करोगे, क्या यहाँ पे इक्वल का साइन लगाओगे। मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ जिससे आपको पूरा समझ में आए। और इसमें से जो क्वांटिटी है वो हम लोग फैच कर लेंगे, सॉरी जो क्वांटिटी है वो फैच कर लेंगे। कैसे करेंगे, इसके में क्या होगा, थ्री कैरेक्टर हम लोग हटा देंगे, मतलब पीछे वाले, और जो जो बचेगा वो हमारी क्वांटिटी हो जाएगा। जैसे मान लीजिए थ्री कैरेक्टर कौन से हो गए, एक स्पेस हो गया, फिर के, फिर जी, ये थ्री कैरेक्टर है हर चीज़ में, तो वो हट जाएगा और बाकी जो है वो क्वांटिटी बचेगा। तो मैं Excel 365 अभी यूज़ कर रहा हूँ, इसमें एरे फंक्शन एक्सेप्ट करता है, लेकिन आप जो Excel यूज़ कर रहे होंगे शायद उसमें एरे फंक्शन एक्सेप्ट ना करता हो, तो उसके लिए आप लोग कंट्रोल शिफ्ट एंटर का यूज़ करोगे। मैं बता देता हूँ अभी स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले मुझ-, मैंने क्या किया, मैंने लेफ़्ट लगाया। लेफ़्ट क्या होता है, जैसे मान लो आपको लेफ़्ट करेक्टर फैच करने हो तो लेफ़्ट लगाते हैं। उसके बाद मैंने क्या किया, सारे text यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए इस तरीके से। तो जैसे ही आप यहाँ पे कॉमा टू लगाओगे और फिर एंटर करोगे तो देख आप देखोगे सारी क्वांटिटी आपके पास आ जाएगी इस तरीके से। और उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे सम कर देंगे इस तरीके से और ब्रैकेट ऑफ कर देंगे और एंटर करेंगे। जैसे ही एंटर करेंगे फिर से आंसर ज़ीरो ही आने वाला है, क्योंकि लेफ्ट राइट जितने भी text फंक्शन होते हैं ये सब text रिटर्न करते हैं रिजल्ट में। और text को number में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग एक सिंबल यूज़ करेंगे, हाइफन हाइफन टू टाइम्स, और हाइफन हाइफन लगाने के बाद जो भी ये नंबर रिटर्न करेगा क्या होगा, वो नंबर के फॉर्म में रिटर्न करेगा, वो एज अ टेक्स्ट नहीं रिटर्न करेगा। तो आपका यहाँ पे सम हो जाएगा। अब यहाँ पे कोई भी आप क्वांटिटी लिखते हो, जैसे आपने लिख दिया सिक्सटी के जी, तो यहाँ पे देखिए ये डायनामिक है 210 हो गया, लेकिन बगल वाले में हमने क्या किया था, स्टैटिक किया था, इसलिए ये 190 ही है। तो ये डायनामिक आपका फंक्शन है इस तरीके से, और ये आपका जो है वो जो है स्टैटिक हमने तरीका यूज़ किया था कंट्रोल ई करके फ्लैश फिल का। तो आप दोनों तरीके यूज़ कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम और आएगी आपको, जैसे ही आप क्वांटिटी यहाँ पे 110 दे दोगे तो ये आपका जो रिज़ल्ट है वो गलत हो चुका है, क्योंकि ये दो ही टेस्ट केवल ले रहा है। तो इसको डायनामिक करने के लिए केवल नंबर ही फैच करे, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सीधे इसकी लेंथ निकाल लेंगे इन सब की, और उस लेंथ में जो थ्री करेक्टर आ रहा है वो हम माइनस कर देंगे और एंटर कर देंगे। तो ये रिज़ल्ट आपका सही है 260, और ये डायनामिक फैच करके ला रहा है आपके नंबर जो भी हैं। जैसे 110 था तो इसमें 11 नहीं फैच करेगा, इसमें पूरा 110 आपका फैच होके आ रहा है। और एक चीज़ और है दोस्तों, मैं और ऐड कर देता हूँ। मान लीजिए आपको इसमें भी अगर किलोग्राम ऐड करना है तो आप क्या करोगे, एंड का साइन लगाओगे और inverted comma space K G dot फिर एंटर, तो इसमें भी आप के जी इस तरीके से ऐड कर सकते हो। तो ये है आपका कंप्लीट सॉल्यूशन। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ दोस्तों, अपने दोस्तों से जरूर शेयर कीजिए इस तरीके की ट्रिक को, और हाँ फॉलो कर लीजिए अगर आपको और ऐसी ट्रिक अगर पसंद आती है तो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, गुड बाय।